हेलो गाइस, स्वागत है आपका Citizens Z चैनल पर। और आपको याद होगा दो साल पहले मैंने एक मूवी एक्सप्लेन की थी what the waters left behind. Surprisingly उसका सीक्वल आ चुका है what the waters left behind scars. ना कोई खबर थी ना कुछ, अचानक ही ये मूवी आ गई। वैसे तो पिछले साल रिलीज हुई थी लेकिन अवेलेबल हुई है इसी साल। इसमें आप उस कैनिबल फैमिली को फिर से देखोगे और स्टोरी का तो इन मूवीज में कोई काम ही नहीं होता, तो कोई बड़ी उम्मीदें ना रखना, बस किल्स और गोरी मेन होता है। इसके डायरेक्टर भी वही पुराने हैं निकोलस ओनेटी, पर इस बार इनके भाई साथ में नहीं हैं। तो चलिए अब ज्यादा देर ना करते हुए जल्दी से स्टोरी स्टार्ट करते हैं। तो अर्जेंटीना में एक टाउन है एपेक्विन। वो एक टूरिस्ट विलेज था जहां पर हजारों लोग घूमने आते थे, पर 1985 में बाढ़ की वजह से वो पूरा विलेज पानी में समा गया और पानी में ही डूबा रहा 25 सालों तक। जब पानी उतरा तो विलेज पूरी तरह खत्म हो चुका था, फिर कोई भी दोबारा वहां पर रहने नहीं आया और आज वो एक घोस्ट टाउन है। उसे देखकर ही एक अजीब सी सैड और creepy फीलिंग आती है जिसे शब्दों में बताया नहीं जा सकता। यही मूवीज का टाइटल है, पानी पीछे क्या छोड़कर गया। पहली मूवी का टाइटल सवाल था और सेकंड मूवी का टाइटल है जवाब, SCARS. ये तो हुआ सच। अब इन मूवीज के मुताबिक उस घोस्ट टाउन के अंदर एक कैनिबल फैमिली रहती है जो अपना लैंड छोड़कर जाना नहीं चाहती और क्योंकि खाना वहां पर है नहीं तो वो खाते हैं इंसानों को। यह है पूरा प्लॉट। आगे आपको पता ही है क्या होगा। मूवी स्टार्ट होती है बैटलफील्ड में जहां पर कई सारी लाशें बिछी हुई थी। उन्हीं के बीच में लाश बनने का नाटक कर रहा था कैनिबल फैमिली का मेंबर जर्मन, और ये हमें इसका थोड़ा बैकग्राउंड दिखाया जा रहा है। 1982 में ये वॉर में गया था जहां पर इसके सभी साथी मारे गए थे, जिनमें ज्यादातर तो बच्चे ही थे, पर इसने मौका देखकर अकेले खड़े सार्जेंट को दबोच लिया था। फिर जब सार्जेंट को होश आया तो उसकी हालत काफी बुरी थी और उसने देखा कि जर्मन उसके सामने बैठकर मांस भून कर खा रहा था और वो मांस था सार्जेंट की टांग का, जिसे जर्मन काट कर अलग कर चुका है। ये था मूवी का इंट्रो। इसके बाद हम देखते हैं the Ravens नाम के एक रॉक बैंड को, जिसमें चार मेंबर्स हैं, जेन, सोफी, उसका बॉयफ्रेंड मार्क और बिली। इनका प्रमोटर है हावी, जो कि सिर्फ इस टूर के लिए इनके साथ है और ये हावी को कुछ खास पसंद नहीं करते सिवाय जेन के। वो एक क्लब के अंदर परफॉर्म कर रहे थे और तभी वहां पर आ जाती है कार्ला, कैनिबल फैमिली की सबसे इंपॉर्टेंट मेंबर, जो कि शिकार को फंसा कर लाती है और आज ये फंसाएगी बाहर से आए इस बैंड को। परफॉर्मेंस के बाद मार्क सोफी के साथ बिजी था और हावी जेन के, बचा बिली, तो कार्ला ने उसे ही लपेटे में ले लिया। अब जाने का टाइम आया तो बिली बाकी सबको बोलता है कि पहले हम कार्ला को उसके घर तक लिफ्ट देंगे, उसके बाद वापस जाएंगे, पर इसके लिए कोई भी राजी नहीं था। बिली को अपनी पड़ी थी और बाकी सबको अपनी, क्योंकि आराम भी तो करना है, ये तो करेगा नहीं। इसी चक्कर में वो सब आपस में लड़ने लगे। तो कार्ला बड़े ही प्यार से उन्हें कहती है कि तुम सब ने पी रखी है और ऐसे में ड्राइव करना ठीक नहीं, तो एक काम करो, आज रात मेरे घर पर रुक जाओ, आराम से खाना पीना और फिर सो जाना, घर भी बस थोड़ी दूर है। अब ये बात सुनकर वो सब राजी हो गए क्योंकि इसमें सबका फायदा था।
वैन में बैठकर सभी चल दिए कार्ला के घर की तरफ। फिर उस घोस्ट टाउन के पास पहुंचकर वो कार्ला से उसके घर का पता पूछ रहे थे, लेकिन सोफी कुछ ज्यादा ही रूड थी। उसने काफी कुछ उल्टा सीधा बोल दिया, इसलिए कार्ला खुद ही वैन से उतर गई ये बोलकर कि इसकी कीमत तुम सब चुकाओगे। बिली भी उसके पीछे पीछे चल दिया क्योंकि उसका तो कार्यक्रम बिगड़ रहा है और फोन भी वो वैन में ही छोड़ गया। अब हबी बोल रहा था कि हमें उसे ढूंढना चाहिए, लेकिन मार्क बोल रहा था कि वो आ जाएगा, हम आधा घंटा वेट करेंगे, अगर फिर भी नहीं आया तब ढूंढने जाएंगे। सभी थके हुए थे, इसलिए वेट करते करते कब सो गए पता ही नहीं चला। पांच घंटे बाद हावी की आंख खुली तो उसी ने सबको जगाया, लेकिन बिली का अब भी कोई नामो निशान नहीं था। अब तो टाउन में जाना ही पड़ेगा। वैन लेकर वो टाउन में चल दिए और उन्हें जाते हुए देख रहा था जर्मन, जो किसी का शिकार करके लौटा था। आप देख सकते हो जेन ने टी शर्ट पहनी है the craft movie की। खैर टाउन में जाकर उन्हें पता चला कि यहाँ पर तो कोई रहता ही नहीं। कार्ला ने इनका पागल बनाया, मगर क्यों, ऐसा वो सोच रहे थे। फिर बाकी जानकारी उन्हें गूगल करके मिल गई, ये टाउन कैसा था, कैसे डूबा, वो सब। और ये जानकर वो सब के सब हैरान थे क्योंकि आसपास देखकर एक creepy फीलिंग तो आई रही थी। वैन से उतरकर चारों सोच रहे थे कि अब क्या करें, यहाँ पर रुक भी नहीं सकते और बिली के बिना जा भी नहीं सकते। तब मार्क देता है एक बेहतरीन आइडिया, चलो स्विमिंग करते हैं। और हावी देता है उससे थोड़ा कम बेहतरीन आइडिया कि चलो बिली को ढूंढते हैं। हावी और जेन उसे ढूंढने चल दिए और ये दोनों तो आपको पता ही है क्या करेंगे, पर इन्हें कंपनी देगा जर्मन। उधर वो दोनों भी चलते जा रहे थे, लेकिन आगे उनका रास्ता रोके खड़ा था एक आदमी जो है एक और कैनिबल चिमांगो, और इसका नाम इसे पूरी तरह सूट करता है। वो उससे बिली के बारे में पता करते हैं तो वो कहता है कि मैंने तो किसी को भी नहीं देखा, लेकिन सर के ऊपर उसने बांध रखा था बिली का रुमाल। इससे काफी कुछ क्लियर हो गया, पर इससे पहले कि वो कुछ कर पाते पीछे से कार्ला भी आ गई। दोनों बीच में फंस चुके। तभी चिमांगो ने हावी को पकड़कर बेहोश कर दिया और इतने में जेन वहां से भाग गई। इधर मार्क का फोन बजा तो रोमांस बीच में छोड़कर उसे जाना पड़ा। फोन था बिली का, लेकिन बिली फोन पर नहीं था और तभी जर्मन ने उसे भी सुला दिया। फिर वो पहुंचा सोफी के पास। सोफी को लगा कि मार्क है, लेकिन जल्दी वो समझ गई कि ये कोई और है। अब पूरा ग्रुप काबू में आ चुका था सिवाय जेन के। वो भागे जा रही थी तभी उसे भी पकड़ लिया एक और कैनिबल टीटो ने, फैमिली का सबसे तगड़ा डिफॉर्म बच्चा। उससे भी जान छुड़ाकर वो फिर से भागने लगी। तभी रास्ते में उसे मिली एक कार। उसमें एक शरीफ सा बूढ़ा आदमी बैठा था जिसकी शक्ल देखकर जेन भी कार में बैठ गई, लेकिन ये भी उन्हीं में से एक है। इसका नाम है टाडियो और ये फैमिली में सबसे सीनियर है, यानी कि लीडर। वो जेन को लेकर अपने अड्डे पर पहुंचा, वही इनफेमस पुरानी बिल्डिंग जहां पर उनकी वैन पहले से पार्क थी। जेन ने भागने की कोशिश की, लेकिन गन के आगे ज्यादा रिस्क नहीं ले सकते, क्या पता कब चल जाए। अब पूरा ग्रुप एक साथ बन चुका था। बिली चिमांगो से बहस कर रहा था कि दम है तो मेरे हाथ खोल, और उसकी ये इच्छा पूरी की टाडियो ने। उसने बिली को मौका दिया सारा गुस्सा निकाल देने का, और फिर तो बिली भी पीछे नहीं हटा। हाथापाई में दोनों बराबर थे, पर आखिर में भारी पड़ा बिली। उसने चिमैंगो का मैंगो बना दिया। लेकिन ये तो बस ट्रेलर था।
ताड़ियो उसे कहता है कि अगर वो एक और फाइट जीत गया तो ये इन सबको जाने देगा बिना किसी हार्म के। बिली तो पूरा पंप हो चुका था क्योंकि सबकी दुआएं उसके साथ थी, लेकिन ये फाइट उसे लड़नी थी टीटो से, जो कि बस नाम का ही टीटो है, काम से तो पीटो और घसीटो है। पूरी जान लगाने के बाद भी बिली उसे हिला तक नहीं पाया, लेकिन उसने एक ही पंच में बिली को लेटा दिया और स्टार्ट होने के बाद तो वो रुका ही नहीं, लगातार पंच मार के उसने बिली का फेस अंदर घुसा दिया जिससे वो मौके पर ही मारा गया। फिर बारी आई डाइनिंग टेबल सीन की, जो किसका रेफरेंस है वो आप मुझे बताओ। खाने में था ताज़ा बिली, वो सब तो खाने में लग गए और टीटो अकेले में जाकर खा रहा था, जहां पर वो अपना खाना किसी और को भी दे रहा था, यानी कोई और भी यहाँ पर कैद है। बिली के दोस्त नहीं खा रहे थे, लेकिन गन पॉइंट पर उन्हें खाना पड़ा। हालांकि जेन ने तो खाते ही उल्टी कर दी, जिससे चिमांगो और कार्ला गुस्सा हो गए, वो भी ताड़ियों पर। इससे पता चलता है कि ये सब ताड़ियों से परेशान है, इनमें आपस में भी फूट है। कार्ला तो खाना छोड़कर चली गई और उसके जाते जर्मन ले गया मार्क को और चिमांगो ले गया सोफी को। ताड़ियो गन दिखाता रह गया और चिमांगो वैसे तो बेवकूफ है, लेकिन साथ ही ये कलेक्टर भी है, बॉडी पार्ट्स कलेक्टर। मार्क के हाथ पर एक कट लग गया था तो जर्मन आराम से बैठकर उसे सिलने लगा, जो कि मार्क के लिए तो आरामदायक नहीं था। वो मार्क को एकदम परफेक्ट बना रहा था क्योंकि आगे वो कुछ अलग क्रियाएं करेगा। इधर चिमांगो भी अपने पागलपन में लगा हुआ था, वो सोफी की टांग पर एसिड डालकर उसे जला रहा था। हावी और जेन को टीटो ने एक साथ बांध दिया, लेकिन जेन की चेन का लॉक लगाना वो भूल गया। दिमाग से तो टीटो ही है। उनके साथ एक और लड़की बंधी हुई थी, वही जिसे टीटो खाना दे रहा था, यानी कि फीमेल्स को ये ब्रीडिंग के लिए यूज करते हैं और जेन और सोफी के साथ भी यही होगा। पर मौका पाकर जेन फ्री हो गई और फिर वो चल दी हावी के लॉक की चाबी लाने। उधर जर्मन ने फैसला कर लिया था कि अब वो मार्क को हमेशा अपने साथ रखेगा और ये जानकर मार्क की जान तो वैसे ही जा रही थी। इसी बीच टाडियो चिमांगो के पास पहुंचा क्योंकि उसे सोफी चाहिए थी, लेकिन चिमांगो मान नहीं रहा था, इसलिए ये काम भी टाडियो को गन पॉइंट पर ही करवाना पड़ा। वो सोफी को अपने बेडरूम में ले गया, जहां पर उसे अपने मुताबिक कपड़े पहनाकर वो उससे ढेर सारी बातें कर रहा था। पर तभी बीच में आ गया चिमांगो सोफी को वापस लेने, तो गुस्से में टाडियो ने सोफी का गला चीर दिया, जिससे वो भी मर गई, ना तेरी ना मेरी। और ये सब जेन ने भी देख लिया। चाबियां उसके सामने ही थी तो चाबी लेकर वो तो भाग गई। फिर आई कार्ला और वो भी जबान लड़ा रही थी तो टाडियो ने उसे भी थप्पड़ मार दिया, जिसके चलते परिवार में भारी दरार पड़ गई। चिमांगो और टाडियो आपस में लड़ने लगे और यहाँ पर फाइनली उसने गन का यूज किया। उसने गोली मारी सीधा चिमांगो के पेट में। फिर सोफी की जगह उसने रिप्लेस कर दिया कार्ला को। अब वो कार्ला के साथ जबरदस्ती कर रहा था। इस बीच टीटो ने देख लिया कि जेन तो भाग गई, लेकिन इससे पहले कि वो बाहर जाकर सबको बताता, हावी ने एक हड्डी से उसकी छाती चीर दी। इसका भी खेल खत्म। फिर जेन ने आकर हवी को फ्री किया और अब दोनों वहां से निकल ही रहे थे कि तभी जेन को गोली मार दी जर्मन ने।
इधर टाडियो के इरादे पूरे होने से पहले चिमांगो उठ गया। ताडियो का गला दबाकर उसने ताडियो को शांत किया, फिर रही सही कसर पूरी की कार्ला ने उसे गोली मारकर। उधर जर्मन हावी का गला घोट रहा था, पर मार्क ने बीच में आकर उसे बचा लिया। हालांकि हावी मार्क को नहीं बचा पाया। जर्मन ने चाकू से उसे चीर दिया, लेकिन मरने से पहले उसने जर्मन के सर में पत्थर मारा, जिससे जर्मन भी वहीं पर चेत हो गया। कुछ देर बाद हावी को होश आया तो जेन तब तक भी जिंदा थी। वो हावी को कहती है कि इस लड़की को भी अपने साथ ले जाना। बस ये कहते ही वो भी चल बसी। हावी उस लड़की के पास गया और तब जाकर हम उसे पहचान पाए। यह है पिछले पार्ट की एरिका। यह अब तक यहीं पर कैद है। उसकी दोनों टांगे कटी हुई हैं और वो काटी थी चिमांगो ने। हावी उसे गोद में उठा कर ले जा रहा था, तब वो देखता है कि चिमांगो भी चैन की नींद सो चुका। कार्ला ने हावी को देख लिया, लेकिन वो चिमांगो को सुलाने में व्यस्त थी। तो एरिका को वैन में ले जाकर वो निकल ही रहा था, तभी एरिका ने उसके गले पर बाइट करके ढेर सारा मांस उखाड़ लिया, जिससे आखिर में वो भी मारा गया। इससे साफ हो गया कि एरिका यहाँ से जाना नहीं चाहती। अब वो भी इस फैमिली के साथ रहकर खुश है, क्योंकि कुछ तो उसे इंसानी मांस की भी आदत लग चुकी। खैर इसी के साथ ये मूवी होती है खत्म। तो पिछले पार्ट के मुकाबले इसमें कोई बहुत ज़्यादा इंप्रूवमेंट तो नहीं थी, क्वालिटी थोड़ी ज़्यादा थी और एक चीज़ जो थोड़ी बेहतर की गई वो ये थी कि कैरेक्टर्स के बारे में और ज़्यादा दिखाया गया। विक्टिम्स के साथ साथ उस फैमिली को भी पास से दिखाया गया, कौन कैसा है, क्या चाहता है और किस वजह से आपस में मतभेद हैं। हालांकि सीक्वल आने का कोई चांस ही नहीं था क्योंकि मूवी को कोई जानता ही नहीं, फिर भी ये आ गया और अब क्या पता आगे भी कोई पार्ट आए जिसमें टीटो भी जिंदा हो जाएगा, जर्मन भी और चिमांगो भी। चिमांगो इनका थ्री फिंगर है। फिर ये फैमिली और ज़्यादा ब्रूटल हो जाएगी क्योंकि कोई लीडर नहीं होगा जो इन्हें संभालेगा। ये movie Texas Chainsaw Massacre, the Hills Have Eyes और Wrong TURN का मिक्सचर है और ऐसी मूवीज मुझे तो काफी पसंद आती हैं। स्टोरी नहीं होती फिर भी पता नहीं क्यों, शायद मेरी पहली स्लैशर Wrong TURN थी इसलिए। एनीवेज अगर थर्ड पार्ट आया तो उसका ब्रेकडाउन भी आपको यहीं पर देखने को मिलेगा। बाकी अगर Wrong TURN जैसी और मूवीज देखनी है तो स्लैशर्स वाली प्लेलिस्ट आप देख सकते हो, उसे मैं टाइम टाइम पे अपडेट करता रहता हूँ। और ये वीडियो कैसी लगी वो भी कमेंट करके जरूर बताना, तभी ऐसी और वीडियोस जल्दी आएंगी। वीडियो पसंद आई तो अभी लाइक कर दो और ऐसी और वीडियोस देखने के लिए, बल्कि इससे भी अच्छी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर लो ताकि नोटिफिकेशन आपको फंसा कर यहाँ पर ला सके। और ज़्यादा कनेक्टेड रहने के लिए आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हो, वहाँ आपको बहुत कुछ जानने के लिए मिल जाएगा और साथ ही बाकी जगहों पर भी जिनके लिंक्स आपको मिल जाएंगे नीचे। तो मैं आपसे मिलूंगा अगली वीडियो में, तब तक के लिए सबको बाय।